समस्कार मैं डॉक्टर श्राद्धा वस्रिष्ट आपको सबके शिक्षा में बेहद स्वागत करती हूँ आग मैं फिर आप सभी के लेकर आई हूँ बहुत ही महतपों जानकारी जो कि संबंदित है दिल्ली के शिक्षा विभाग के द्वारा जारी की गई एक नोटिफिकेशन से जी हाँ दिल्ली के शिक्षा विभाग ने रिइंबर्स्मेंट ऑफ ट्यूशन फीस तो दे माइनोरिटी स्टुडेंट्स अफ ट्यूशन फी का रिइंबर्स्मेंट मिलता है कख्षा पहली से बारवी के बच्चों को उनके संबंद में जारी करा है नोटिफिकेशन इसमें कहा गया है कि प्राइवेट स्कूल्स को जो यह बात बार बार कही गई है कि बहुत से ओनलाइन वेरिफिकेशन स्टुडेंट्स की अभी भी पेंडिंग है अभी भी पूरी नहीं हुई है इडिस्ट्रिक पोर्टल पर और इस बात को बार बार अलग-अलग सर्कुलर के माध्यम से उनके सामने रखा गया है कि वह यह जिल्दी करें लेकिन इतने साइड रिमाइंडर्स के बावजूद भी अभी भी बहुत सारे ऐसे विद्यारती है जिनका ओनलाइन वेरिफिकेशन पुब्लिक स्कूल्स के दवारा और DDE जोन लेवल के माध्यम से पूरा नही किया गया है इस संबंध में जो चेर बरसन है डेली माइनोरिटी कमिशन के उन्होंने बहुत स्ट्रॉंग डिस प्लेजर यानि कि उन्होंने कहा है कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा है मैं संतुष नहीं हूँ जो काम इस समय दिल्ली के पब्लिक स्कूल्स और DDE जोन एडिट प्राइवेट स्कूल्स को कि वहे ओनलाइन वेरिफिकेशन पूरी करे विद्ध्यारतियों की जो रिइंबस्मेंट ऑफ टूशन फी तु दे मारटी स्टुडेंस के तहत आते हैं और जब वेरिफिकेशन करेंगे जब ओनलाइन फॉर्म को वेरिफाई करेंगे तो को अगे वेरिफाई करें गाईडलाइनस को स्कीम की और जो टुडेंस को को पूरा करते हैं उनके अप्लिकेशन को आगे फर्वड करें जो कि जो तहात दहेंनाले जिसमें की तूशन फीन रिइंबस होगी अगर ज पूरे नहीं करते हैं उनके फॉर्म को रिजेक्ट भी कर यानि कि उनकी तरफ से कोई भी फॉर्म अब रहना नहीं चाहिए, सारे फॉर्म वे चेक करें, जिनके फॉर्म्स एलिजिबिल्टी क्राइटीरिया को पूरा करते हैं, उन आगे फॉर्वर्वर्ड किया जाए, ता कि आगे DD Zones आगे फॉर्दर फॉर्वर्वर्ड कर सकें, ऐ जिन students के फॉर्म ऐसे हैं, जो eligibility criteria को पूरा नहीं करते हैं, ऐसे में students के फॉर्म को reject किया जाए, काम पूरा किया जाए, काम जो भी लटका हुआ है, जो online applications वेरिफाइ नहीं हुए है, उन्हें पूरा verify किया जाए, तो CK Datta, जो joint director है, प्लानिंग के उनकी तरफ से जारी notification है, हमेशा की तरह, यह मेहतपूर जानकारी, सबकिशिक्षा के मादन से, मैं Dr. Shraddha Basrashapkil लेकर आई हूँ, साथ ही कहना चाहूंगे, आप मेंसे बहुत सारे लोग है, जी हा, हजारों के संक्या में ऐसे अभी भी लोग है, जो सबकिशिक्षा की वीडियो को regularly लेखते हैं लेकिन जीनों ने सबकिशिक्षा को सब्सक्राइब नहीं करा है, आप सभी से कहना चाहूंगे, जब आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो महतपूर वीडियो आप से मिस हो जाती है, साथ ही दाकिला प्रक्रिया की फिर से शुरुआत होने जा रही है, अगस सित सब्सक्राइब नहीं करा है, सबकिशिक्षा को आज ही सब्सक्राइब करें, अब नहीं दोक्तर श्रद्दा बंसिश के जाज़ा दीजे, नमशकार.